नमस्कार प्यारे बच्चों, क्या हालचाल? तो आई होप आप सब मस्त होंगे, मज़े में होंगे, स्वस्थ होंगे और आपकी पढ़ाई मस्त चल रही होगी। तो मेरा नाम महेश शर्मा और अपन कर रहे हैं प्रश्न बैंक का सॉल्यूशन जो Rajasthan board ने अपने को दे रखा है हिंदी मीडियम के लिए, English मीडियम के लिए। पीवाईक्यूज इंपॉर्टेंट होते हैं, आप पूछते हो हर बार मेरे से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दीजिए, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से इंपॉर्टेंट है वो करके जाइए, आपका बेड़ा पार हो जाएगा। और जो बच्चे बोलते हैं मैंने तो अभी पढ़ना शुरू किया है, मैं तो नीट की तैयारी कर रहा था, मैं जेई की तैयारी कर रहा था, मैं अभी पढ़ना शुरू किया तो मेरा क्या होगा? तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर जाओ, पुराने क्वेश्चन पिछले दस साल के, आप आराम से 90 प्लस नंबर ला सकते हो पीवाईक्यूज करके। कहाँ मिलेंगे? तो मेरे यूट्यूब चैनल पर पूरे वीडियोस अपलोड है, हर chapter wise chapter wise PYQs मैंने अपलोड कर रखे हैं, इतनी मेहनत करके शानदार आपके लिए पहले से ही। पीडीएफ आपको चाहिए तो पीडीएफ आप मेरे से पर चैप्टर ग्यारह रुपए की परचेज कर सकते हो, यानी कुल मिला के एक सौ चौवन रुपए पूरी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। और आप चाहो यूट्यूब से करना चाहो यूट्यूब से भी कर सकते हो, जैसा आपको अच्छा लगे। जैसे अब इतना टाइम नहीं है तो आप सीधा पीडीएफ परचेज करके परचेज करके अपना काम चला सकते हो, ठीक है। जिन्होंने आज तक कुछ नहीं पढ़ा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर जाओ, आपका बेड़ा पार हो जाएगा। आप चाहो नहीं मानते हो तो पुराने पेपर देख लो, बाईस तेईस का देख लो, उसमें पहले के वाले क्वेश्चन आ रहे हैं, बाईस का देख लो, उसमें पहले वाले क्वेश्चन आए हुए हैं, यानी पीवाईक्यू रिपीट होते हैं। पीवाईक्यू से ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कोई हो ही नहीं सकते मेरे अकॉर्डिंग, तो मेरा तो यही एक्सपीरियंस है, ठीक है। आज अपन करेंगे इसमें चैप्टर नंबर सिक्स, क्या जो प्रश्न बैंक है उसका सॉल्यूशन, जिसमें अपन करेंगे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और फिल इन दी ब्लैंक्स, बाकी क्वेश्चन आप कर लोगे। तो यहाँ क्वेश्चन में फर्स्ट बोला हुआ है चुंबकीय फ्लक्स की विमा है। तो चुंबकीय फ्लक्स की जो विमा होती है, इसके लिए आपको चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक याद होना चाहिए। तो चुंबकीय फ्लक्स का ऐसा ही मात्रक वेबर होता है, इसी को अपन लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं इसको, इसी को अपन क्या लिख सकते हैं, फाई बराबर बी ए होता है, तो इसको अपन लिख सकते हैं टेस्ला, टेस्ला क्या लिखें, टेस्ला मीटर स्क्वायर भी लिख सकते हैं, या इसी को अपन लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, ये भी लिख सकते हैं, या इसका एक मात्रक और आएगा जूल पर एम्पियर आएगा। तो इससे आप सोल्व करोगे तो इसकी विमा आएगी जूल, आपको याद होनी चाहिए M one L two T minus two A minus one रहेगी इसकी बात, तो M one L two T minus two A minus one, ये ऑप्शन डी इसका सही रहेगा। बोलो क्लियर है। आगे आ जाइए, लेंज का नियम देता है, तो लेंज का नियम देता है प्रेरित धारा की दिशा, और लेंज के नियम में किस संरक्षण नियम का पालन होता है, तो ऊर्जा संरक्षण नियम का पालन होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स यानी चुंबकीय अभिवाह का मात्रक है तो वेबर होता है। क्या होता है, एक मात्रक वेबर है, दूसरा मात्रक अभी मैंने लिखा था, वापस बताता हूं आपको, दूसरा मात्र एक मात्रक वेबर है, इसी को अपन लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, फाई बराबर बी ए चुंबकीय क्षेत्र बी ए कॉस थीटा, तो टेस्ला इंटू मीटर स्क्वायर लिख सकते हैं। या टेस्ला को अपन लिखे न्यूटन पर एम्पियर इंटू मीटर या मीटर स्क्वायर, तो ये आ जाएगा न्यूटन पर मीटर, न्यूटन मीटर पर एम्पियर, न्यूटन मीटर को जूल बोले जूल पर एम्पियर आ जाएगा। बोलो क्लियर है। और लिखना चाहे तो एम्पियर को कुलाम पर सेकंड लिख देंगे तो जूल सेकंड पर कुलाम आ जाएगा। जूल पर कुलाम को बच्चों वोल्ट बोल सकते हैं, तो ये वोल्ट इंटू सेकंड भी इसका मात्रक बन सकता है। इतने ये हो गया पूरा पोस्टमार्टम। बोलो क्लियर है कि नहीं? ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन सही कौन सा रहेगा? ऑप्शन बी वेबर। बाकी ये भी इसके मात्रक सिमिलर बन सकते हैं, ऐसा ही मात्रक, और बीमा के लिए ये मात्रक सबसे अच्छा रहता है, जहां भी बीमा भी अपन ने निकाली थी इसकी। बोलो क्लियर है। आगे आ जाओ, सवाल नंबर चार, लेंज के नियम का उपयोग होता है, तो ये होता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण में। पांचवा सवाल, लेंज का नियम किसके संरक्षण से संबंधित है? तो ये ऊर्जा संरक्षण से संबंधित है। बोलो क्लियर है। अगला क्वेश्चन नंबर पांच, सॉरी क्वेश्चन नंबर छह क्या बोल रखा है? एक कुंडली की लंबाई अपरिवर्तित रखकर उसमें फेरों की संख्या दुगुनी कर देने पर उसका स्वप्रेरकत्व, तो कुंडली यानी परिनालिका का स्वप्रेरकत्व जो फॉर्मूला होता है वो होता है mu naught small N square A into L होता है, जहां एल इसकी लंबाई है, ए अनुप्रस्थ काट, और एन होता है इकाई लंबाई में फेरों की संख्या होती है। तो अगर आप फेरों को डबल करोगे तो यहाँ दो का वर्ग होगा, तो दुगुनी करने पर इसका जो ये दो का वर्ग करने पे चार गुना, तो चार गुना हो जाएगा। क्या हो जाएगा? चार गुना हो जाएगा। ठीक है, फॉर्मूले से आप इसको चाहो तो स्मॉल एन की जगह आप एन बटा एल लिख के भी इसको सोल्व करोगे तो ये फिर बन जाएगा mu naught N square A बटा एल, ये कैपिटल एन के रूप में आंसर आ जाएगा। ये मैंने स्मॉल एन के रूप में लिख दिया है। तो यहाँ से देखो तो भी वही बात रहने वाली है, लंबाई चेंज कर नहीं रहा है, लंबाई को परिवर्तित रख रहा है, तो चार गुना इसका आंसर है। एन को डबल करोगे ना, टू एन का वर्ग करोगे तो चार अपने आप हो जाएगा, तो चार गुना। बोलो क्लियर है। आगे आ जाओ, क्वेश्चन नंबर सात बोला हुआ है, प्रेरित विद्युत वाहक बल का परिमाण चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर के बराबर होता है, ये नियम, तो ये बच्चों ये फेराडे का नियम है, ई बराबर माइनस डेल्टा फाई बटे डेल्टा टी, क्या किसका ये फेराडे का नियम है। बोलो क्लियर है, हो गया। आगे आ जाओ, क्वेश्चन नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर आठ क्या बोल रखा है, न्यूमेरिकल सोल्व किया हुआ मेरा भी नहीं है, देख लेते हैं। जब किसी कुंडली में 48 एम्पियर पर मिनट की धारा दर से विद्युत धारा परिवर्तित होती है तो उसमें 12 वोल्ट का विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, तो कुंडली का स्वप्रेरकत्व होगा, कुंडली का स्वप्रेरकत्व होगा। यानी आपको दे रखा है, देखिए आपको दे रखा है D I by D T का मान दे रखा है। तो देखो फॉर्मूला क्या होता है, मैं पहले फॉर्मूला लिखता हूँ, क्या लिखता हूँ पहले मैं फॉर्मूला, ई बराबर होता है L D I by D T होता है। बोलो क्लियर है। अब यहाँ ई का आपको एल का मान निकालना, तो एल मान लिख दो आप सीधा, तो ई का मान तो दे रखा है बारह, एल का मान दिया नहीं है, D I by D T यानी 48 एम्पियर पर मिनट यानी 48 एम्पियर पर सेकेंड, साठ का भाग लगा दिया, तो इसको आप सोल्व कर लो। तो यहाँ से जो एल आएगा वो आएगा बारह इंटू साठ बटे में अड़तालीस आएगा, ठीक है। तो बारह चौकू अड़तालीस हो जाएगा, साठ बटा चार आप करोगे तो ये पंद्रह आपका, पंद्रह चौकू साठ, तो इसमें आएगा पंद्रह हेनरी। कितना आएगा इसका आंसर? फाइनल जो आंसर रहेगा वो पंद्रह हेनरी रहेगा। बोलो क्लियर है कि नहीं? कितना रहेगा? साठ बटा आपका चार हो ही गया, तो पंद्रह हेनरी इसका आंसर आ जाएगा। बोलो क्लियर है? इस वाले फॉर्मूले से हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर नौ यहाँ पे बोला हुआ है स्वप्रेरण गुणांक की विमा। तो स्वप्रेरण गुणांक यानी जो एल है, इसकी मात्रक आप याद करो, इसका जो मात्रक होता है वो होता है वेबर पर एम्पियर। स्वप्रेरण गुणांक बोल दो या अननोन एल बोल दो, चाहे एक मिनट, वेबर पर एम्पियर, एल बोलो, एल होता है स्वप्रेरण गुणांक और एम होता है अन्योन्य प्रेरण गुणांक। इसका जो मात्रक होता है वो होता है वेबर पर एम्पियर, इसी को बोलते हैं हेनरी, इसी को सोल्व करने पर आता है जूल पर एम्पियर स्क्वायर, और इसी को आप ऑल सोल्व कर, ऑल सोल्व करोगे तो आता है वोल्ट सेकंड पर एम्पियर। तो विमा के लिए सबसे बेटर मात्रक ये, क्यों? क्योंकि अपने को वेग त्वरण बल कार्य की विमा याद रहती है। अगर आपको याद नहीं है तो वेग की होती है L one T minus one, त्वरण की होती है L one T minus two, बल की होती है M one L one T minus two, कार्य की होती है M one L two T minus two, और आवेश की होती है A one T one, A one T one. तो ये विमा आपको याद है तो ये आपका काम आसान होगा। अब ऊपर जूल है तो जूल की हो जाएगी M one L two T minus two होती है, नीचे ए टू ऊपर लेके जाओ ए माइनस टू, तो ये आ गई स्वप्रेरण गुणांक की विमा, मैंने यहाँ लिख दी है। तो M one L two T minus two A minus two हो गई इसकी विमा। बोलो क्लियर है? आगे आ जाइए, अगला सवाल नंबर दस, प्रत्यावर्त धारा जनितर। तो ठुक ठुक जनरेटर घूमता है, जनरेटर घूमता है शादी ब्याह के अंदर, तो क्या होता है, लाइट जलती है, तो क्या क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा को, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करेगा। उसके बाद ये स्वप्रेरण का, स्वप्रेरण का मात्रक, तो हेनरी लिख दो यहाँ पे, तो हेनरी, हेनरी ऐसा ही मात्रक लिखो, हेनरी होता है। क्या होता है? हेनरी। चुंबकीय फ्लक्स की अभी तो बताई थी, पागल हो गया बार बार पूछ रहा है। एम वन एल टू, चुंबकीय फ्लक्स की विमा M one L two T minus two A minus one. देखो याद कर लो, देखो चुंबकीय फ्लक्स में ए माइनस वन आता है और स्वप्रेरण गुणांक में ए माइनस टू आता है, हो गया याद, ठीक है। चुंबकीय फ्लक्स जूल पर एम्पियर और स्वप्रेरण गुणांक या अन्योन्य प्रेरकत्व जूल पर एम्पियर स्क्वायर बन जाता है। बोलो के लिए तो इसकी हो जाएगी M one L two T minus two A minus one रहेगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर तेरह क्या बोला है, किसी कुंडली या परिपथ में उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल कुंडली या परिपथ से संबंध चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स इसका आंसर होगा। चुंबकीय फ्लक्स के परिवर्तन के समानुपाती होता है, यही आपका फैराडे का दूसरा नियम मतलब नियम है, परिमाण जो बताता है। तो चुंबकीय फ्लक्स के परिवर्तन की दर के समानुपाती रहेगा। आगे आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, किसी कुंडली या परिपथ संबंध के बढ़ जाने से सीधी धारा प्रेरित होती है। तो चुंबकीय फ्लक्स के बढ़ जाने से धारा पर घटो चाहे बढ़ो हमेशा चेंज होगी, परिवर्तित होगी धारा। तो जब भी किसी कुंडली से गुजरने वाला चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तित होगा, चाहे वो बढ़े चाहे घटे, तो धारा आपकी प्रेरित होगी। तो बढ़ जाने से बोल दो, चुंबकीय फ्लक्स के बढ़ जाने से। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह, लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण, यहाँ पे लिखो ऊर्जा संरक्षण नियम का पालन करता है। किसका पालन करेगा? ऊर्जा संरक्षण नियम का पालन करता है। बाकी ये फैराडे के नियम वगैरह आप कर ही लोगे, बाकी क्वेश्चन बड़े क्वेश्चन आपके डेरिवेशन आप कर ही लोगे, ठीक है। तो ये आपका question number sorry chapter number six का भी सॉल्यूशन अपना हो गया। आगे चैप्टर सात का सॉल्यूशन करेंगे। रही बात इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, तो उसके लिए आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही करना है। मैं फिर बोल रहा हूँ, जो मेरे पास कमेंट आ रहे हैं उनका एक ही जवाब है कि मैंने अभी पढ़ना शुरू किया है, मैं नीट की तैयारी कर रहा था, मैं जेई की तैयारी कर रहा था, मैं स्कूल नहीं गया, मेरा ये था वो था। उनका एक ही सॉल्यूशन है, पुराने क्वेश्चन कर जाओ, आपके अच्छे नंबर आ जाएंगे, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। ओके प्यारे बच्चों, धन्यवाद।